हेलो दोस्तों, CodewithDaneyal चैनल में आपका स्वागत है। कल के सेशन में और कल तक हमने जितने भी टॉपिक्स पढ़े हैं, मुझे उम्मीद है कि आपने सारी चीज़ें रिवाइज कर ली होंगी और सारी चीज़ें क्लियर होंगी। अगर फिर भी आपको डाउट होता है तो आप अपने डाउट्स कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। आज का जो टॉपिक है जो हम पढ़ेंगे that is operators. So operators से पहले हमें ये समझना होगा कि Operators की रिक्वायरमेंट क्या होती है और एक्सप्रेशन क्या होता है। जो है वो ऑपरेटर और ऑपरेंड के कॉम्बिनेशन से बनता है। जैसे अगर यहाँ पे देखा जाए तो a is equal to a plus b multiply by c, तो ये एक एक्सप्रेशन है जो इवैल्यूएट होगा, कुछ रिजल्ट देगा। तो ये हमारा ऑपरेंड है जो वेरिएबल्स होते हैं जिस पे ऑपरेशन परफॉर्म होता है, और ये Operators हैं जिनको हम सिंबल्स कहते हैं। ऐसे ही ये एक एक्सप्रेशन है a is greater than b, ये भी एक एक्सप्रेशन है। तो एक्सप्रेशन को बनाने के लिए हमें दो चीज की जरूरत पड़ती है, एक ऑपरेटर, दूसरा ऑपरेंड। तो Operators क्या होते हैं? Operators जो है वो सिंबल्स होते हैं that perform specific operation और operand and produce the result. जो Operators हैं इनकी दो कैटेगरी बनाई गई है, एक को यूनरी कहते हैं और दूसरा जो होता है वो बाइनरी ऑपरेटर होता है। तो यूनरी ऑपरेटर वो Operators होते हैं जो सिर्फ एक ऑपरेंड पे काम करते हों, और बाइनरी Operators वो होते हैं जिनको ऑपरेशन के लिए दो ऑपरेंड की रिक्वायरमेंट होती है, जैसे प्लस सिंबल। तो प्लस को अगर यूज करना है तो आपको दो की जरूरत पड़ेगी, ए प्लस बी, तो उसको कहते हैं binary operator. Types of operators क्या होते हैं? टाइप्स ऑफ Operators अलग अलग कैटेगरी बनाई गई है Operators की। ये सिंबल्स ही हैं लेकिन ऑपरेशन के बेसिस पर इनके कैटेगरीज बना दिए गए हैं, arithmetic, assignment, relational, logical, bitwise, membership operator और Identity Operators. तो वन बाय वन सारी चीजों को एक्सप्लोर करते हैं। तो अरिथमेटिक ऑपरेशंस में आप क्या क्या परफॉर्म करते हैं? Plus, minus, multiplication, division, mod और फ्लोर डिवीजन आप कैलकुलेट कर सकते हैं और पावर कैलकुलेट कर सकते हैं। ये जो दो Operators हैं ये python में स्पेशल Operators हैं, अलग से ऐड किए गए हैं, बाकी के प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में ये दो Operators अवेलेबल नहीं है। तो कैसे ये वर्क करते हैं चलिए देख लेते हैं। तो जैसे मान लीजिए आपके पास कोई वैल्यू है a is equal to twelve and b is equal suppose thirteen। तो अगर आपको इनका एडिशन कैलकुलेट करना है तो लिखेंगे a प्लस बी, तो एडिशन आ गया। अगर आपको सब्ट्रैक्शन करना हो तो लिखेंगे a माइनस बी। आप चाहें तो इसको किसी में स्टोर भी कर सकते हैं, किसी वेरिएबल में रिजल्ट को स्टोर भी कर सकते हैं। अगर आपको मल्टीप्लीकेशन कैलकुलेट करना हो तो लिखेंगे a multiply by b। Division ध्यान से देखिएगा, अगर मान लीजिए मुझे डिवीजन कैलकुलेट करना हो और मेरे पास नंबर है दैट इज ट्वेल्व और मैं डिवाइड बाय लिखता हूं यहाँ पे फाइव, ओके, तो ये एक्चुअल डिवीजन परफॉर्म करेगा, यानी कि फ्लोट में रिजल्ट आपको देता है। जैसे मान लीजिए अगर मैंने लिखा 10 एंड डिवाइडेड बाय 5, तो ये देगा 2.0। लेकिन आपकी रिक्वायरमेंट ये है कि मुझे ये फ्रैक्शनल वाली वैल्यू नहीं चाहिए, मुझे फ्लोर वैल्यू चाहिए, यानी सिर्फ ये वाला पार्ट चाहिए। तो आप क्या कर सकते हैं, आप लिखेंगे सपोज 12 को डिवाइड करना है 5 से, तो ये फ्लोर डिवीजन। और ध्यान रहे इसको बहुत ध्यान से यूज कीजिएगा, क्योंकि Python में अक्सर डिवीजन के लिए हम ये यूज कर लेते हैं जब हमें इंटीजर चाहिए होता है तो रिजल्ट नहीं आता है। तो अगर आपको सिर्फ इंटीजर पार्ट चाहिए तो आप ये वाला ऑपरेटर यूज करेंगे। तो जैसे देख लीजिए सिर्फ आपको रिजल्ट मिलता है 12। एक जो नया ऑपरेटर दिया गया जिसके थ्रू आप पावर कैलकुलेट कर सकते हैं, ये बहुत यूजफुल है। तो पावर कैलकुलेट करने के लिए सपोज 2 to the power 3 calculate करना है, तो मैं लिखूंगा 2 और 2 टाइम्स मल्टीप्लीकेशन सिंबल 3, तो ये आपको पावर कैलकुलेट करके दे देगा। तो ये Arithmetic Operators हैं जिनको आप अपने प्रोग्राम में यूज कर सकते हैं। असाइनमेंट ऑपरेटर, वीडियो पॉज कर लीजिए और ये सारी चीजें पढ़ लीजिए, मैं आपको कोड से बता देता हूँ। वेरिएबल इज इक्वल एक्सप्रेशन, तो अगर आपके पास कोई एक वेरिएबल है और आपके पास कोई एक्सप्रेशन है, फॉर एग्जांपल 12 प्लस 13, और ये 12 एंड 13 किसी वेरिएबल में भी हो सकते हैं, तो ये एक्सप्रेशन को इवैल्यूएट करता है और इवैल्यूएट करने के बाद जो रिजल्ट आता है वो असाइन कर देता है अपने लेफ्ट साइड वेरिएबल में। तो इसका जो आंसर आएगा दैट इज, आप देख सकते हैं 25। तो ये Assignment Operator होता है, single equal symbol assignment operator होता है। इसको भी याद रखेंगे क्योंकि कंपैरिजन में हम क्या करते हैं, अक्सर सिंगल इक्वल सिंबल से कंपेयर करने की कोशिश करते हैं और हमारा प्रोग्राम एग्जीक्यूट नहीं होता है। तो याद रखेंगे ये असाइनमेंट के लिए होता है, ये कंपैरिजन के लिए नहीं होता है। रिलेशनल ऑपरेटर क्या है? Relational operators are used to compare two values. अगर आपके पास दो वैल्यूज हैं तो उनको कंपेयर कीजिए, कंपेयर करने के बाद ये आपको सिर्फ रिजल्ट ट्रू या फॉल्स देगा, यानी इसका रिजल्ट जो होता है वो बूलियन होता है। तो हमारे पास डबल इक्वल सिंबल है कंपेयर करने के लिए, जिसको इक्वलिटी चेक करने के लिए यूज करते हैं। Not equal, not equality check करने के लिए। लेस देन, अगर एक वैल्यू दूसरे से छोटी है, ग्रेटर देन एक वैल्यू दूसरे से बड़ी है, लेस देन इक्वल एक वैल्यू छोटी या फिर उसके इक्वल, ग्रेटर देन इक्वल क्या एक वैल्यू दूसरे से बड़ा है या फिर उससे छोटा है, तो उसको चेक करने के लिए ये यूज करते हैं। तो जैसे मान लीजिए मैंने लिखा a is equal 12 और b is equal 1, sorry b is equal 1, this one, and आपको ये चेक करना है कि क्या a और b दोनों सेम है, तो आप कुछ ऐसा लिखेंगे तो रिजल्ट आएगा फॉल्स, ऑब्वियस, क्योंकि ये दोनों सेम नहीं है। क्या a और b दोनों इक्वल नहीं है? यस, दोनों इक्वल नहीं है। क्या a b से छोटा है? फॉल्स। क्या a b से बड़ा है? ट्रू। क्या a b से छोटा और इक्वल है? ठीक है, तो दोनों में से अगर कोई भी कंडीशन ट्रू हो गई तो ट्रू। तो अगर मान लीजिए मैं b की वैल्यू यहाँ पर कर देता हूँ, वैल्यू 12 कर देता हूँ, तो मैंने लिखा a is less than equal b, तो क्या a b से छोटा या इक्वल है? तो यस, छोटा नहीं है लेकिन इक्वल है। तो अगर आपको कुछ ऐसे कंपैरिजन करने हो तो आप यहाँ पर Relational Operators का यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट है लॉजिकल ऑपरेटर। तो लॉजिकल ऑपरेटर क्या करता है? An expression whose value is a Boolean type, true और फॉल्स, तो उसको लॉजिकल एक्सप्रेशन कहते हैं। Logical operators are used when we want to compare more than one relation at a time. तो अगर आपके पास एक से ज्यादा रिलेशन है और उनको कंपेयर करना हो तो Logical Operators. ओके, तो Logical Operators में हमारे पास लॉजिकल एंड है और लॉजिकल और है और लॉजिकल नॉट है। तो लॉजिकल एंड क्या करता है? लॉजिकल एंड ट्रू देता है जब दोनों एक्सप्रेशन आपके ट्रू हो, और अगर दोनों में से कोई भी एक एक्सप्रेशन फॉल्स हो गया तो आपको ये फॉल्स रिटर्न करके देगा। तो आपने लिखा एक्सप्रेशन वन, एक्सप्रेशन टू, और दोनों का रिजल्ट अगर ट्रू आया तो आपको मिलेगा ट्रू। और देखिए बाकी कंडीशन में चाहे कोई भी एक्सप्रेशन ट्रू हो जाए आ, लेकिन कोई एक भी फॉल्स है तो आपको रिजल्ट फॉल्स मिलता है। तो इसको कहने का क्या मतलब है, जैसे मान लीजिए मेरे पास ए की वैल्यू वन है, बी की वैल्यू टू है और सी की वैल्यू थ्री है। अब मुझे ये चेक करना है कि ए क्या बी से छोटा है एंड क्या बी सी से छोटा है। तो अगर इसका इवैल्यूएशन ट्रू आया और इसका इवैल्यूएशन ट्रू आया तो पूरे एक्सप्रेशन का इवैल्यूएशन ट्रू आएगा, और कोई भी एक फॉल्स हो गया तो ये फॉल्स हो जाएगा। तो चेक करते हैं क्या ए बी से छोटा है, A is less than B, yes. B is less than C, yes. तो दोनों का रिजल्ट क्या आएगा, ट्रू। लेकिन कोई भी एक फॉल्स हो जाए, A is greater than B and B is less than C, तो ये वाली कंडीशन आपकी फॉल्स हो गई, तो पूरा एक्सप्रेशन का रिजल्ट आपका फॉल्स हो जाएगा। तो ऐसे ही एंड आपका काम करता है। जैसे लिखा A is greater than B, और कुछ ऐसे लिख देते हैं A is less than B and B is greater than C, तो ये कंडीशन तो ट्रू है बट ये कंडीशन आपकी फॉल्स हो गई, तब भी आपके पूरे एक्सप्रेशन का रिजल्ट क्या आया, फॉल्स। तो बहुत ध्यान से इसको प्रैक्टिस कीजिए क्योंकि यही सारी चीजें आगे चल के हम अभी अपने लूपिंग में और कंडीशनल स्टेटमेंट्स में देखने वाले हैं। और और में क्या होता है कि जब आपके पास दो एक्सप्रेशन लिखे हुए हैं और दोनों में से किसी भी एक एक्सप्रेशन का रिजल्ट ट्रू आ गया तो पूरे एक्सप्रेशन का रिजल्ट ट्रू हो जाता है, और अगर दोनों एक्सप्रेशन फॉल्स होंगे तो ही जाकर के आपके एक्सप्रेशन का रिजल्ट फॉल्स होगा। तो जैसे यहाँ पे अगर मान लीजिए मैं लिखता हूं A is less than B और B is greater than C, तो चेक करते हैं कि क्या A B से छोटा है, यस। क्या B C से बड़ा है, नहीं। लेकिन एक ट्रू है और एक फॉल्स है तो आपका रिजल्ट क्या आएगा, ट्रू आएगा, क्योंकि कोई भी एक अगर ट्रू हो गया तो पूरे एक्सप्रेशन का रिजल्ट ट्रू हो जाता है। अगर दोनों ही ट्रू है तो ऑब्वियस ट्रू तो होना ही है। अब मैंने लिखा A is greater than B और B is greater than C, क्या दोनों में से कोई भी एक ट्रू है? A is greater than B, नहीं। A B is greater than C, नहीं। तो यहाँ पे आपका रिजल्ट क्या आ गया, फॉल्स। तो ये कुछ ऐसा काम करता है आपके प्रोग्रामिंग में। लॉजिकल नॉट क्या करता है कि आपका जो भी एक्सप्रेशन का रिजल्ट हो, एक्सप्रेशन कुछ भी हो सकता है, अगर उस एक्सप्रेशन का रिजल्ट ट्रू है तो फॉल्स कर देगा और फॉल्स है तो ट्रू कर देगा। तो जैसे मान लीजिए मैंने लिखा नॉट और यहाँ लिखा ट्रू, ठीक है, तो ये आपको दे देगा फॉल्स। मैंने लिखा नॉट और ये है फॉल्स, तो ये आपको दे देगा ट्रू। ऐसे कोई एक्सप्रेशन अगर लिख दीजिए a is greater than b, या ए बी से बड़ा है, नहीं, तो अगर ये फॉल्स है तो इसका रिजल्ट अब नॉट में क्या आ जाएगा, इसका रिजल्ट हो जाएगा ट्रू। ओके, ऐसे लिखा not a is less than b, तो ए तो बी से छोटा है, ये आंसर ट्रू आएगा, बट नॉट के साथ इसका आंसर क्या हो जाएगा, ये मुझे दे देगा फॉल्स। तो ये लॉजिकल नॉट है। नेक्स्ट है बिटवाइज ऑपरेटर। इसको बहुत ध्यान से पढ़िए क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं। तो बिटवाइज ऑपरेटर क्या होता है, बिटवाइज एंड ये आप सिंबल यूज करेंगे। बिटवाइज और के लिए सिंगल पाइप यूज होती है, ये आपको शिफ्ट के की के ऊपर मिल जाएगा। इसको कहते हैं एक्सक्लूसिव और इसको कहते हैं नॉट। तो बिटवाइज ऑपरेटर बिट्स पे ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं। जैसे कंप्यूटर सिस्टम में सारी की सारी चीजें हमें पता है कि बिट्स के फॉर्म में स्टोर होती हैं, तो ये बिट्स पे ऑपरेशन परफॉर्म करेगा। अगर आपके पास दो बिट्स दिए गए हैं और दोनों बिट्स में से कोई भी एक बिट अगर आपकी जीरो हो जाती है तो एंड आपका उसका रिजल्ट जीरो देता है। तो जैसे यहाँ देखिए, इसमें तो दोनों ही जीरो है तो ये जीरो आ गया, ये जीरो और वन है तो भी जीरो हो जाएगा, और ये आपका वन और जीरो है तो भी जीरो, वन और वन तो ये आपको वन रिटर्न करके देगा। ठीक है, ऐसे ही और में क्या होगा, जब बिटवाइज और ऑपरेशन परफॉर्म किया जाता है तो बिटवाइज और ऑपरेशन में सिर्फ जब दोनों जीरो होते हैं तो जीरो आता है, अदरवाइज अगर कोई भी एक वन हो गया तो आपको वन मिलेगा। एक्सक्लूसिव और क्या करता है, एक्सक्लूसिव और में जहां पर दोनों बिट्स आपके सेम हो जाते हैं, ध्यान से समझिएगा, जहां पे दोनों बिट्स आपके सेम हो जाते हैं तो रिजल्ट जीरो हो जाता है, अगर डिफरेंट है तो रिजल्ट वन होगा। तो जैसे देखिए यहाँ पे वन वन है तो भी रिजल्ट जीरो, यहाँ पे जीरो जीरो है तब भी रिजल्ट जीरो। ऐसे ही बिटवाइज नॉट क्या करेगा, ये फ्लिप कर देता है बिट्स को। तो अगर जैसे जीरो है तो वन कर देगा, ये जीरो है तो वन हो गया, ये वन है तो ये देखिए यहाँ पे जीरो हो गया, ये वन है तो यहाँ पे वन हो गया। तो बिटवाइज नॉट ऐसे ऑपरेशन परफॉर्म करता है। तो इसको समझने के लिए कुछ कोड देखते हैं। जैसे a is equal to six ले लिया और b is equal to three है और आपने लिखा r is equal a and b, तो ये आपको रिजल्ट देगा, सॉरी R1, तो R1 में आपको मिलेगा 2, R2 परफॉर्म करेंगे तो रिजल्ट आएगा 7, R3 परफॉर्म करेंगे तो आएगा 5, और R3 में R4 में अगर आपने नॉट ए लिखा तो आएगा माइनस सेवन। तो ये रिजल्ट आएगा। ये कोड लिख करके आप अपने आईडीएलई पे चेक कीजिए। मैं इसको एक्सप्लेन कर देता हूँ, बहुत ध्यान से देखिएगा। आपके ए का बिट पैटर्न कुछ ऐसा बनेगा। मैं यहाँ पे 8 बिट पैटर्न्स ले रहा हूँ, तो ए को अगर 6 में बाइनरी में कन्वर्ट करेंगे तो आप इसको ये पाएंगे। अगर चाहें तो बिन मेथड यूज करके बाइनरी में कन्वर्ट करके चेक कर लीजिएगा। बी की वैल्यू आपको ये मिलेगी। अब अब यहाँ पे मैंने ऑपरेशन परफॉर्म किया ए एंड बी, ओके। तो ए ऑन ए एंड बी में क्या होगा, अब यहाँ पे देखिए जैसे एंड होगा तो जीरो और वन क्या हो जाएगा, जीरो, क्योंकि एंड में दोनों बिट सेम होते हैं तो ही वन आता है, बाकी पे जीरो आ जाएगा। तो ये आपका रिजल्ट आ गया। तो इसको अगर आप फिर से कन्वर्ट कीजिए इंटीजर में तो इसका रिजल्ट क्या आएगा, इसका रिजल्ट आएगा टू। तो जैसे देख सकते हैं आर वन का रिजल्ट आ रहा है टू। ऐसे ही अगर और ऑपरेशन परफॉर्म किया आपने, जैसे यहाँ पे और किया जा रहा है, तो और में जहां पर दोनों जीरो होंगे वहीं पे जीरो आएगा, बाकी अगर कोई भी एक वन है तो वन हो जाएगा। तो ये सारे के सारे वन आ गए। अब इसको आप इंटीजर में कन्वर्ट कर लीजिए, इंटीजर में कन्वर्ट करेंगे तो इसका रिजल्ट आएगा सेवन। तो देखिए are to की वैल्यू क्या आ रही है, सेवन मिल रही है। ऐसी एक्सक्लूसिव और, तो एक्सक्लूसिव और में कैसे होता है, एक्सक्लूसिव और में जहां पे दोनों बिट सेम होते हैं वो जीरो हो जाता है। तो जैसे ये वन और वन है ये जीरो हो जाएगा, और ये और ये ये वन जीरो है तो ये आपका वन हो जाएगा, ये जीरो वन है तो ये वन हो जाएगा। अब इसको आप फिर से इंटीजर में कन्वर्ट कीजिए तो इसका रिजल्ट आपको फाइव मिलेगा। ऐसे ही जब आप नॉट का ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे तो बिटवाइज नॉट क्या करता है, देखिए आपने यहां पर ए की वैल्यू, ए का जो बिट पैटर्न होगा वो ये होगा। अब आपने लिखा नॉट ए, तो जो भी जीरो है वो वन, जो वन है वो जीरो। अब जब आप इसका मैग्नीट्यूड कैलकुलेट करेंगे यानी रिजल्ट कैलकुलेट करेंगे तो देखिए क्या होता है। अगर आप इसका फर्स्ट बिट जब देखा जाता है, most significant bit is one, so that represent number is negative. तो ये यहाँ पे देखता है, जब इसको कन्वर्जन करने आता है, इसकी वैल्यू को प्रिंट करने की कोशिश करता है, तो ये देखता है कि ये तो वन जो है रिप्रेजेंट हो रहा है, तो ये रिप्रेजेंट करेगा कि ये निगेटिव नंबर है। So for negative number value system evaluates two's complement of the bit and print magnitude. तो पहले ये क्या करेगा, इसका टूस कॉम्प्लीमेंट फाइंड करेगा। और टूस कॉम्प्लीमेंट कैसे निकालते हैं, पहले इसका वंस कॉम्प्लीमेंट निकालिए। तो वंस कॉम्प्लीमेंट निकालने के टाइम पर हम इसके बिट्स को चेंज कर देते हैं, तो ये हो गया इसका वंस कॉम्प्लीमेंट, जीरो का वन और वन का जीरो। अब इसमें वन ऐड कर दीजिए तो ये निकल आएगा आपका टूस कॉम्प्लीमेंट। तो ये आ गया टूज ऑफ सिक्स। तो ये टूस कॉम्प्लीमेंट आ गया आपका सिक्स का। अब two's complement of bit and print the magnitude with minus symbol. तो अब इसका कैलकुलेशन कीजिए, इसका कैलकुलेशन करेंगे तो आएगा सेवन और इसको प्रिंट कर दीजिए माइनस सिंबल के साथ। तो जैसे देख सकते हैं कि पिछले स्लाइड में हमारे पास रिजल्ट आया था माइनस सेवन। तो ये अगर आप इसका नेगेटिव सॉरी इसका अगर आप नॉट कैलकुलेट करेंगे तो माइनस सेवन। एक टिप दे देता हूं, अगर आप किसी भी पॉजिटिव नंबर का मैग्नीट्यूड सॉरी बिटवाइज पैटर्न में नॉट निकालते हैं तो वो आपका नेगेटिव में एक बढ़ी हुई वैल्यू आती है। तो जैसे सिक्स है तो नेगेटिव में सेवन। ऐसे ही अगर आप नेगेटिव वैल्यू का अगर आप बिटवाइज नॉट करेंगे तो ये एक छोटी वैल्यू पॉजिटिव में, मतलब मैं सिंबल के टर्म में बता रहा हूं, तो ये प्लस हो जाएगा और सेवन से एक छोटा कर दीजिए यानी सिक्स आंसर आएगा। ये बस एक टिप है, इसको याद रखिएगा Bitwise Operators के लिए। बिटवाइज में हमारे पास और भी Operators हैं, बिटवाइज शिफ्ट और बिटवाइज राइट शिफ्ट और लेफ्ट शिफ्ट। तो बिटवाइज राइट और शिफ्ट और लेफ्ट शिफ्ट कैसे ऑपरेशन परफॉर्म करता है, ये आपके बिट्स को शिफ्ट करता है लेफ्ट और राइट साइड। लिखने का तरीका होता है एन शिफ्ट ऑपरेटर टी। तो यहां पर आप बताएंगे एन, एन का मतलब है perform shift on n bits, okay, and T number of times. तो कितने नंबर ऑफ टाइम्स आप बिट को शिफ्ट करना चाहते हैं वो यहाँ पे आप बताएंगे। तो जैसे मैंने लिखा x is equal to six और लेफ्ट शिफ्ट टू टाइम्स, ओके, तो इसका आंसर आएगा 24। कैसे? तो यहां पे देखिए सिक्स का बिट पैटर्न आपको कुछ ऐसा मिलेगा और जब फर्स्ट टाइम इसका शिफ्ट किया जाएगा, क्योंकि टू टाइम शिफ्टिंग करनी है, तो आपके ये जो बिट्स हैं ये जीरो आपका लेफ्ट साइड जाएगा और सारे बिट्स एक एक शिफ्ट हो गए। अब देखिए ये वन जो यहाँ पर था वो यहाँ पर आ गया, ये वन जो यहाँ पर था वो यहाँ आ गया और जीरो ये वाला यहाँ पर आ गया और राइट साइड में एक जीरो लग गया। तो ये अभी एक शिफ्टिंग हुई। जब सेकेंड टाइम शिफ्ट करेंगे तो अगेन एक जीरो यहाँ से निकल जाएगा और वो एक जीरो आपके राइट साइड में लग जाएगा। तो ये आ गया सेकेंड टाइम पे शिफ्ट पर आपका बिट पैटर्न। तो जब शिफ्टिंग हो गई तो अब इसका आप मैग्नीट्यूड कैलकुलेट कर लीजिए। तो ये बिट्स में अभी वैल्यूज हैं, इसको कैलकुलेट कर लीजिए आपके इंटीजर की वैल्यू दैट इज 24। सिमिलरली अगर आपको राइट शिफ्ट करना हो तो किसको करना है, सिक्स को कितने टाइम्स, टू टाइम्स। तो सिक्स का रिप्रेजेंटेशन ये है हमारा, ओके। तो अब फर्स्ट टाइम आप शिफ्ट करेंगे तो ये जीरो आपका बाहर हो जाएगा और ये वन और वन यहाँ पर आ जाएगा। जब सेकंड टाइम आप शिफ्ट करेंगे तो सेकंड टाइम आपका ये वन बाहर हो जाएगा और ये आपके सारी वैल्यूज आ जाएंगी। ओके, ये जीरो होना चाहिए था, ये गलत है। तो अब जब कैलकुलेट करेंगे तो ये आपका आंसर वन आएगा। ओके, तो ये होती है शिफ्टिंग ऑपरेशंस। तो कोड लिख करके खुद से चेक कीजिए, ये मैंने आपको यहाँ पे समझाया है कि शिफ्टिंग होता कैसे है। ओके, मेंबरशिप ऑपरेटर, ये दोनों, ये जो Operators हैं ये Python में अवेलेबल हैं और बहुत यूजफुल हैं। Membership Operators हम लोग यूज करते हैं अपने प्रोग्राम में कि टेस्ट वेदर अ वैल्यू और और variable is found in a sequence. तो ये हमेशा सीक्वेंस में ही यूज करेंगे। अब सीक्वेंस क्या चीज होती है, तो सीक्वेंस का मतलब होता है कि एक ऐसा वेरिएबल जिसमें एक से ज़्यादा वैल्यूज हों, एक से ज़्यादा एलिमेंट्स हों। तो जैसे हमारे पास स्ट्रिंग है, लिस्ट है, ट्रिपल है, सेट है और डिक्शनरी हमने लास्ट सेशन में आपको बताया भी था कि इसके अंदर आप चाहें तो ये एट ए टाइम एक से ज़्यादा वैल्यूज रख सकते हैं। तो अगर आपको चेक करना हो कि पर्टिकुलर एलिमेंट उस सीक्वेंस में अवेलेबल है या नहीं है, तो उसके लिए आप इन और नॉट इन यूज कर सकते हैं। तो फॉर एग्जाम्पल अगर ए की वैल्यू 10 है और बी की वैल्यू 20 है और ये हमारी लिस्ट है दैट इज 10, 20, 30, 40, 50, तो हमें चेक करना है कि क्या ए यानी 10 इस लिस्ट में है या नहीं, तो लिखेंगे ए इन लिस्ट। तो ये रिजल्ट अगर आपका ये अवेलेबल होगा तो ट्रू बता देगा, अदरवाइज ये आपको फॉल्स बताएगा। तो yes 10 is available. B is in list, तो ये बताया फॉल्स। तो अगर ऐसे ही आपने यहाँ पे कोई लिस्ट बना लिया, जैसे मान लीजिए माई लिस्ट और इज इक्वल मैंने कुछ लिखा है वन कॉमा टू कॉमा थ्री और कुछ ऐसे वैल्यूज हैं, ठीक है। तो मैंने लिखा कि टू इन माई लिस्ट, तो ये आपको बता देगा कि क्या ये आपके लिस्ट में अवेलेबल है या नहीं। तो ट्रू, क्योंकि टू अवेलेबल है। और अब मैंने लिखा यहाँ पर कि क्या फाइव इन माई लिस्ट, तो नहीं, फाइव आपके लिस्ट में अवेलेबल नहीं है। सिमिलरली uh, अगर आपके पास कोई स्ट्रिंग है और मैंने लिखा CodewithDaneyal कुछ ऐसा, अब मुझे ये चेक करना है कि क्या W in S और not. Okay, so as you can see W is in S, लेकिन यही चीज याद रखिएगा ये केस सेंसिटिव होता है। तो अगर मैं स्मॉल में लिखता हूं W और फिर मैं चेक करता हूं इन S, तो ये आपको बता देगा फॉल्स। तो इन से चेकिंग होती है और नॉट इन से भी आप इसको चेक कर सकते हैं कि क्या ये पर्टिकुलर चीज इसमें अवेलेबल नहीं है। जैसे मैंने यहां पे लिखा W not in, ठीक है, तो ये आपको बता देगा कि है या नहीं। तो ये बताया not in, yes it is not in S. Okay, तो ये सीक्वेंसेस में वैल्यूज को चेक करने के लिए हम यूज करते हैं। नेक्स्ट है identity operators. So identity operators क्या करते हैं, ये ऑब्जेक्ट्स को कंपेयर करने के लिए यूज होता है। तो identity operators are used to compare the objects not if they are equal but if they are actually the same object with the same memory location. Is and is not are identity operators in Python. तो इज और इज नॉट जो है वो Identity Operators होते हैं। ये इसलिए यूज होता है कि एस अगर आपके दो वेरिएबल्स सेम ऑब्जेक्ट को पॉइंट कर रहे हो, जैसे a is equal to ten लिखा आपने, ठीक है, और b is equal to भी टेन लिखा। अब मैं यहां पे लिखता हूं a is b, तो रिटर्न आएगा ट्रू। अब ये मत समझिएगा कि ये वैल्यूज का कंपैरिजन हो रहा है, यहाँ पे एक्चुअली कंपेयर हो रहा है इनकी आईडी का। अब आईडी का क्या मतलब है, जैसे मान लीजिए मैंने आपको एक फंक्शन पढ़ाया था टाइप, टाइप से आप टाइप चेक कर सकते हैं। ऐसे ही एक फंक्शन होता है आईडी। आईडी से क्या गेट कर सकते हैं कि क्या एड्रेस है जहां पर ये वैल्यू बन रही है। मैं आपको आईडी फंक्शन अलग से भी बताऊंगा। तो आईडी आपको ये बता देता है कि ये किस एड्रेस लोकेशन पे बना हुआ है। तो अभी ए जो है वो आपके इस मेमोरी लोकेशन पर है। जब हमने बी बनाया तो क्या ये नए लोकेशन पे बना, तो चेक कर लेते हैं बाय यूजिंग आईडी फंक्शन, ये बता देगा। तो देखते हैं, तो यहाँ पे बता रहा है कि ये जो फंक्शन है, सॉरी जो ए है, ये जिस लोकेशन पर है बी भी उसी लोकेशन को पॉइंट कर रहा है। तो ए और B are pointing to the same address. तो Identity Operator क्या करता है, ऑब्जेक्ट्स को चेक करता है कि क्या both objects are pointing to the same address और नॉट. तो they are check two values और variable are located on the same memory और नॉट. ओके, तो ये क्या करता है, दोनों वैल्यूज को चेक करेगा कि क्या वो सेम मेमोरी पर है या नहीं है। तो अगर दोनों सेम मेमोरी पर हैं तो ट्रू, और अगर दोनों सेम मेमोरी पर नहीं है तो फॉल्स। जैसे b इज इक्वल टू मैंने लिख दिया 12, ठीक है। तो अब चलो चेक कीजिए कि b की आईडी क्या है, तो आईडी ऑफ b, और अब मैं लिखता हूं a इज b, तो मुझे मिलेगा फॉल्स। ओके, लेकिन लिखता हूं a इज नॉट b तो मुझे मिलेगा ट्रू, क्योंकि ये आइडेंटिटी को चेक करता है। तो इतने सारे Operators हैं जो हम यूज करेंगे अपने आगे वाले कोड में, तो बहुत अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए और जितना प्रैक्टिस करेंगे उतना ही आएगा। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको ऑपरेटर समझ में आ गया होगा। अगर अग, फिर भी अगर आपको कोई डाउट है तो आप अपने डाउट्स कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। ओके, सो अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ इसको Subscribe कीजिए, क्योंकि फ्यूचर में बहुत सारे वीडियोस बनाऊंगा, बहुत सारी चीज़ें आपको पढ़ाऊंगा और सिखाऊंगा। अगर आपको ये वीडियो समझ में आया हो और अच्छा लगा हो तो प्लीज़ थंब अप और थम्स अप कीजिए और लाइक कीजिए और कमेंट लिखिए, अपने वीडियोस को अपने दोस्तों के साथ share कीजिए इस चैनल, और मुझे सपोर्ट करने के लिए आप एक काम कर सकते हैं, इसको Subscribe कर करके प्रमोट कर सकते हैं। Thank you, bye bye.